सीरल नागिन टू में शिवांगी और शेशा मिलकर करते हैं तांडव रौकी की जान बचाने के लिए सीरल नागिन टू में चल रहा है बहुत ही इंटेंस ड्रामा शो में आ रहे हैं बहुत सारे ट्विस्ट एंटर्ण शिवांगी और शेशा दोनों ही मुसीबत में है क्योंकि रौकी महिशासुर के हाथों में है और रौकी की जान को खत्रा है शिवांगी रौकी को किसी भी कीबत पर खोना नहीं चाहती और वो चाहती है कि रौकी की जान कैसे भी करके बच जाए शेशा भी यही चाहती है क्योंकि शेशा भी रौकी से बहुत प्यार करती है इसलिए शेशा इस बार देती है शिवांगी का साथ रौकी की जान बचाने के लिए वो दोनों शिव मंदिर पहुचते हैं और वहाँ जाके पंडित से पूछते हैं कि वो कैसे रौकी की जान बचा सकते हैं पंडित उन्हें बताते हैं कि शेशा और शिवांगी को रौकी की जान बचाने के लिए नागराज को जगाना होगा वो दोनों पंडित से पूछते हैं कि वो नागराज को कैसे जगा सकते हैं जिस पर वो पंडित उने बताता है कि उन दोनों को तांडव करना होगा अगर वो दोनों तांडव करेंगी तो नागराज जरूर जग जाएंगे इसीरीज शिवांगी और शेशा दोनों ही मिलकर अपनी सारी शक्तियों का इस्तेमाल करके करती है तानडव रौकी की जान बचाने के लिए अब देखते हैं कि क्या इन दोनों के तानडव से रौकी की जान बच पाएगी क्या नागराच जग जाएंगे रेले शोर से जुरी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस रॉकी से बहुत प्यार करती है, इसलिए शेशा इस बार देती है शिवांगी का साथ रॉकी की जान बचाने के लिए वह दोनों मंदिल पहुँचते हैं और वहाँ जाके पंडित के पूचते हैं कि वह कैसे रॉकी जान बचा सकते हैं पंडित उन्हें बताते हैं कि शेशा और शिवांगी को रौकी की जान बचाने के लिए नागराज को जगाना होगा वो दोनों पंडित से पूछते हैं कि वो नागराज को कैसे जगा सकते हैं जिस पर वो पंडित उन्हें बताता है कि उन दोनों को तांडव करना होगा प्रेकली प्लीजे सबस्क्राइबस